बिहार में NDA नितीश कुमार को क्या चुनोती देगा? NDA तेजस्वी यादों को क्या चुनोती देगा? आपस में ही NDA के नेता एक दूसरे पर इस तरीके से वार पलटवार कर रहे हैं जिसने बिहार की राजनिती को दिल्चस्प मोह पर लाकर खड़ा कर दिया है अब कल ही पूरे बिहार में वीर कुमर सिंग का विजय उत्सों मनाया गया लगभग तमाम राजनितिक दलों ने समाजिक संग्टरों ने अपने अस्तर से वीर कुमर सिंग की क्या विजय उत्सों मनाया और इस विजियोत्सों को राजन्यतिक रंग देने का प्रयास भी अपने अपने अस्तरसत लगबग सभी दलों ने किया भारतिये जंता पार्टी वहशाली में कारेकरम कर रही थी अब इस दोरान देखे चिराग पास्वान की पार्टी के राश्ट्य उपाध्यक्ष यानि कि चिराग पास्वान के बाद जो सबसे बड़ा पद है राश्ट्य उपाध्यक्ष राश्ट्य उपाध्यक्ष अचिवता नंदन सिंग पूरु विदायक भी हैं देश के रक्षा मंत्री राजनात सिंग पर किस तरीके से अमर्यादित और विवादित टिपनी करते हैं कि सुन लिजिए वो देश के रक्षा मंत्री राजनात सिंग को पिछलगवा कहते हैं और कहते हैं कि भारतिय जंता पाटी में उनकी स्थिती ऐसी हो गई है कि उनको कुट्ता भी नहीं पूछता है और ये बात सबसे अस्टे रिजनक रही कि लोजपा के रास्टिय ध्यक्ट सहब पूरु विधायक ने यहाबात बीजेपी के मंच से ही कहे डाला बीजेपी के मंच पर खड़े होकर उन्होंने राजनात सिंग की बुराई कर डाली अब एक तरफ देखिए कि बिहार में भारतिय जंता पाटी चिराग पास्वान सिंप के साथ मिलकर नितीश कुमार को सत्ता से उखार फेकना चाती है चिराग पास्वान की पाटी और बीजेपी मिलकर तेजस्वी आदव से लडाई लड़ना चाते हैं महागडबंदन के मजबूत वोर्ड बाइंग को भी खेरना चाते हैं लेकिन जिस तरीके से आपस महीं एक दुसरे के साथ ये गुथं गुथा हो रहे हैं देश के रक्षा मंतरी को गडबंदन का नेता बड़ा नेता कहता है कि कुट्ता भी नहीं पूछ रहा है उन्हें पिछलगवा करार देता है बीजेपी के मंच से देता है अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसी इस्थिति में ये इंडिये के नेता महागडबंदन को आखिर कितनी चुनौती दे पाएंगे सवाल यह भी नहीं है कि राजनात सिंग देश के रक्षा मंत्री हैं सवाल यह भी नहीं है कि वो भारतिय जनता पाटी के नेता है और यह भी सवाल नहीं है कि वो मंच BJP का था और वीर कुवन सिंग का विजय उत्सो था दरसल राजनाथ सिंग देश के सम्मानित नेताओं में से एक हैं राजनाथ सिंग नेता भले ही BJP के हैं लेकिन उनका सम्मान हर दल के लोग करते हैं हर जाती धर्म और समदाय के लोग करते हैं राजनाथ सिंग का बड़ा संसधिय जीवन रहा है वो BJP के रास्ट्री अध्यक्ष भी रहे हैं उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री भी रहे हैं वो देश के ग्रिय मंत्री भी रहे हैं और चिराग पास्वान की उपाध्यक्ष यानि की दूसरा नंबर लोग जन्शक्टी पार्टी राम विलास जिसके अध्यक्ष है चिराग पास्वान और उपाध्यक्ष है चुता नंदन सिंग पूरु विधायक हैं भारतिय जनता पार्टी में भी रहे हैं कारिक्रम बीजेपी की ओर सायोजित था और चूंकि बीजेपी से संबंध था पूरुविधायक अचिवता नंदन सिंग का उस कारिक्रम में वो जाते हैं और वो राजनात सिंग पर टिपणी कर देते हैं ऐसी स्थिती में यह सवाल अब खड़ा होने लगा है कि कैसे NDA महागणबंदन को चुनोती देगा इसके साथ ही आपको बता दे कि अचिवता नंदन सिंग ने उस मंच से क्या कहा उन्होंने कहा कि लोक तंत्र में शत्रब बनना चाहिए राजा बनना है तो वोट की ताकत है वोट की ताकत लानी होगी जिसको वोट आएगा वही भारत का प्रदार मंतरी बनेगा वही बिहार का मुख्यमंतरी बनेगा कहते कहते अच Malcolm चाहिए पिछलगवा बनने के लिए राजनात सिंग और भाषपाई भलक जाते हैं और उनसे माइक छीन लेते हैं इसके बाद विवाद वाद तक्रार का दोड़ शुरू हो जाता है और इस तरीके से एक दुसरे को इतने बड़े नेता को कुट्ता भी नहीं पूछ रहा है ऐसा कहकर क्या बिहार में नितिश कुमार की सत्ता को ये लोग चुनौ पुले rays से लोग कोई ये लोग का दो ये लोग जाद एक किसला है